तो फ्रेंड्स हम लोग इस वीडियो में history class 8 का चैप्टर नंबर 2 का यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखने वाले हैं। तो चलिए हम लोग सीधा वीडियो का स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए आपका पहला नंबर क्वेश्चन जो वो बोल रहा है कि बंगाल में कंपनी शासन की स्थापना को संक्षेप में लिखना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर लिखा हुआ कि बंगाल पहला प्रांत था जिस पर कंपनी ने अपना नियंत्रण स्थापित किया था। हुगली नदी के किनारे से अंग्रेज ने बंगाल में अपना व्यापार का विस्तार किया। उन्होंने शाही फरमान तथा दस्तक का दुरुपयोग किया, ठीक है, यह पढ़ा होगा आपने। इस कारण औरंगजेब कंपनी को युद्ध में पराजित किया, ठीक है। औरंगजेब की मृत्यु के बाद स्थिति में स्थिरता आई। जो जब औरंगजेब की मृत्यु हुई उसके बाद वहाँ का जो स्थानीय शासक था वो लोगों ने स्वतंत्र घोषित कर दिया अपने आप को। तो उसी में स्वतंत्र शासक जो मुर्शिद कुली खां, उसके बाद फिर अलीवर्दी खान विदेशियों को नियंत्रित किया, ठीक है, इनकी मृत्यु के बाद, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरी ओर कंपनी ने इस नवाबों को नजराना देने की प्रथा को, यहाँ पे क्या थे, स्थिरता में स्थिरता है, ठीक है। उसके बाद मुर्शिद, मुर्शिद कुली खां था, उसके बाद अली वर्दी खां था, इन्होंने कंट्रोल किया विदेशियों को। दूसरी ओर कंपनी ने इस, इन, इस नवाबों को नजराना देने की प्रथा का पालन नहीं किया, ठीक है। जब ये नवाब बने तो उस समय का ऐसा नियम था, ठीक है, कि इनको नजराना वगैरह देना होता था। वहाँ पे जो पार्टी टाइप से होता था, पार्टी सार्टी जो होता है वहाँ पे आना होता था, लेकिन इन्होंने आया नहीं, नजराना दिया नहीं और उनका अपमान किया, ठीक है। इस तरह बंगाल के नवाब और अंग्रेज कंपनी के बीच शत्रुता बढ़ गई। फलस्वरूप सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी युद्ध सिराजुद्दौला और अंग्रेज के साथ हुआ, जिसमें अंग्रेज को सफलता मिली। इस युद्ध की विजय से कंपनी को व्यापारिक संस्था से राजनीतिक शक्ति बना दिया। कंपनी को बंगाल से बंगाल से दूसरी सफलता सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर युद्ध से मिला। यह युद्ध मीर कासिम, ठीक है, के साथ हुआ। इस युद्ध ने बंगाल पर उनका आधिपत्य स्थापित कर दिया। तो ऐसा था, अपने को इतना याद रखना है। सबसे पहले देखिए यहाँ पे कहानी क्या है, औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। इन्होंने इसको, ये जो, ये आपका क्या था यहाँ पे जो दस्तक था और वो दिया था, लेकिन उन्होंने उपयोग नहीं किया अच्छे से, इसलिए इन्होंने, इन्होंने उनको हराया, ठीक है, पराजित किया। उसके बाद बाद में तीन हज़ार वार्षिक दर पर वो इनको व्यापार करने के लिए देता है, ठीक है। उसके बाद देखिए जब इनकी मृत्यु हो जाती है तो स्थानीय शासक सबसे पहले जो नवाब है मुर्शिद अली खां, अली वर्दी खां, उसके बाद यहाँ पे सिराजुद्दौला, ये सब आते हैं। तो ये सब आपको याद में रखना है। और दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि आंगल आंग आंग्ल मैसूर संबंध की विवेचना करना है, ठीक है। तो देखिए दक्षिण भारत में हैदराबाद के पास हैदर अली के अधीन मैसूर में एक महत्वपूर्ण सप्ताह का उदय हुआ था, सत्ता का उदय हुआ था, ठीक है। यहाँ पे सत्ता आप कर लीजिएगा। तो एक महत्वपूर्ण सत्ता का उदय हुआ था। उसका पुत्र टीपू सुल्तान ने मैसूर को एक समृद्ध राज्य बनाया। हैदर अली के विस्तार की नीति तथा टीपू के विरोधी व्यवहार के कारण मैसूर तथा कंपनी में चार युद्ध हुए थे जिसमें कंपनी की जीत हुई थी। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। इस युद्ध में मद्रास की संधि हुई थी, यह संधि सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुई थी। अगर ये ज़्यादा आपको लॉन्ग लगे तो यहाँ पे कुछ पार्ट स्किप कर सकते हैं, जैसे इस युद्ध, ये तो मद्रास की संधि, बट इसका डेट पीरियड लिखना वो मतलब उतना ज़रूरी भी नहीं है, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से चौरासी ईस्वी में हुआ था। इस युद्ध में अंग्रेज गवर्नर जनरल वारेन हास्टिंग तथा था। इस युद्ध में मंगलौर की संधि हुई थी। यह संधि सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुई थी। और तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे से बानवे ईस्वी में हुआ था। इस युद्ध में अंग्रेजी गवर्नर जनरल कार्ल कॉर्नवालिस था। इस युद्ध में श्री श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी। यह संधि सत्रह सौ बानवे ईस्वी में हुई थी। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था और इस युद्ध में अंग्रेजी governor general general Lord Blaze Wellesley था। हैदर अली की मृत्यु सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान हो गई थी, ठीक है। टीपू की मृत्यु श्री श्रीरंगपट्टनम जो आपका संधि था, तो इस संधि की आखिरी युद्ध यानी चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हो गई थी, ठीक है। तो ये चारों युद्ध आपको ध्यान में रखना है और इसी युद्ध को लिखना है ऊपर में जो हमने फिर है ये सब, तो ये सब पॉइंट बाय पॉइंट आप इसको याद रख सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट नंबर यहाँ पे क्वेश्चन है कि आंग्ल मराठा संबंध को रेखा रेखांकित करें। तो उत्तर भारत, उत्तर है भारत के इतिहास में तीन आंग्ल मराठा युद्ध हुए। ये तीन मराठा सत, तीनों युद्ध सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी से अठारह सौ उन्नीस ईस्वी तक चले। ये युद्ध ब्रिटिश सेनाओं और मराठा महासंघ के बीच हुए हुए थे, ठीक है। इन युद्धों का परिणाम यह हुआ कि मराठा महासंघ का पूरी तरह से विनाश हो गया। मराठों में पहले से ही आपस में काफ़ी मतभेद थे, ठीक है, काफ़ी भेदभाव थे, जिस कारण वह अंग्रेज़ों के विरुद्ध एकजुट नहीं हो सके। जहां रघुनाथ राव ने ईस्ट इंडिया कंपनी से मित्रता करके पेशवा बनने का सपना देखा और अंग्रेज़ों के साथ सूरत की संधि की, वहीं बाजीराव द्वितीय ने बासिन भागकर बसीन भागकर अंग्रेज के साथ बसीन की संधि और मराठों की स्वतंत्रता को बेच दिया। पहला युद्ध हुआ रघु रघुनाथ राव द्वारा, ठीक है, ये सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ बिरासी तक महासंघ के पेशवा ये द्वारा महासंघ के पेशवा के दावे को लेकर ब्रिटिश समर्थन से प्रारंभ हुआ, ठीक है। पहला युद्ध हुआ रघुनाथ राव द्वारा, ठीक है ना, महासंघ के पेशवा के दावे को लेकर ब्रिटिश समर्थन से प्रारंभ हुआ। जनवरी सत्रह सौ उनासी ईस्वी में बड़गांव में अंग्रेज पराजित हो गए, ठीक है, सत्रह सौ उनासी में लेकिन उन्होंने मराठा के साथ सलवाई की संधि होने तक युद्ध जारी रखा। इसमें अंग्रेजी को बम्बई के पास यानी वर्तमान में जो मुंबई है उसके पास सालसेत द्वीप पर कब्जे के रूप में एकमात्र लाभ मिला। अठारह सौ अठारह ईस्वी में बाजीराव द्वितीय ने अंग्रेजों को, अंग्रेजों के आगे आत्मसमर्पण कर दिया। अंग्रेजों ने उसे बंदी बनाकर बिठूर भेज दिया था, जहां अठारह सौ तिरपन ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। मराठों के पतन में मुख्य भूमिका बाजीराव द्वितीय की ही रही थी, जिसने अपनी कायरता और धोखेबाजी से संपूर्ण मराठों और अपने कुल को कलंकित किया था। चौथा नंबर क्वेश्चन है, बोल रहा है कि भारत में कंपनी शासन के विस्तार पर एक संक्षिप्त लेख लिखना है। तो टॉमस रो नामक एक अंग्रेजी व्यापारी ने मुगल सम्राट जहांगीर से भारत में अंग्रेजों के व्यापार के लिए अनुमति प्राप्त की थी, ठीक है। और हुगली नदी के किनारे से अंग्रेजों ने बंगाल में अपने व्यापार का विस्तार किया। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी की लड़ाई तथा सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर युद्ध के बाद व्यापारिक कंपनी एक राजनीतिक शक्ति बन गई। कंपनी को बंगाल और बिहार में दीवानी मिलने पर प्राप्त धन से कंपनी व्यापार करने लगा। ये सब सब पढ़ना, दीवानी मतलब जो राजस्व लेने का अधिकार था वो, ठीक है। वारेन हेस्टिंग्स से लॉर्ड हेस्टिंग्स तक यहाँ पर जो ये गवर्नर जनरल जो रहे, इससे वारेन हेस्टिंग्स से लॉर्ड हेस्टिंग्स यानी सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ तेईस तक की जो टाइम पीरियड है, कंपनी ने आक्रामक और सर्वोच्च सर्वोच्चता की नीति का पालन किया। उन्नीसवीं सदी के मध्य तक कंपनी भारत में एक व्यापारिक कंपनी से औपनिवेशिक शक्ति बन गया। मतलब जो वैसा जो देश पर, मतलब ऐसा कोई देश जिस पर अदर देश कंट्रोल करता है राजनीतिक रूप से, आर्थिक रूप से, तो इसको बोलते हैं औपनिवेशिक शक्ति, ठीक है, जो कंट्रोल कर रहा है। तो अठारह सौ सत्तावन तक उन्होंने भारत पर अपना प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष नियंत्रण स्थापित कर लिया था, डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली। कई मतलब बहुत सारे ऐसे क्षेत्र थे जहाँ पे डायरेक्टली उस उनका कंट्रोल था, कहीं पे इनडायरेक्टली कंट्रोल था। इस प्रकार समस्त भारत पर कंपनी का शासन स्थापित हो गया। ये हमारा पाँच नंबर का क्वेश्चन है, सहायक संधि तथा विलय की नीति का विश्लेषण करना। तो सहायक संधि देखिए, लॉर्ड वेलेजली ने भारत में अंग्रेजी राज के विस्तार के लिए सहायक संधि का प्रयोग किया था और इस संधि का इस संधि पर हस्ताक्षर करने वाले शासक को अपने राज्य में एक ब्रिटिश रेजिडेंट यानी प्रतिनिधि रखना होता था, जिसकी सलाह से उसे अपनी बाह्य नीतियों को संचालित करना होता था। बिना कंपनी की सलाह के वह किसी युद्ध संधि नहीं कर सकता था और विदेशी को अपने यहाँ काम नहीं दे सकता था, ठीक है। सुरक्षा के लिए रखी गई अंग्रेजी अंग्रेजी सेना का खर्च उससे वहन करना पड़ता था, उसी को जो आ, मतलब जिसके यहाँ रखा हुआ जो राजा होता था।
बिलाई नीति जो था वो 1848 से अठारह सौ छप्पन के बीच गवर्नर जनरल बने लॉर्ड डलहौजी ने एक नई नीति अपनाई जिसे बिलाई नीति का नाम दिया गया। यह सिद्धांत इस तर्क पर आधारित था कि अगर किसी शासक की मृत्यु हो जाती है और उसका कोई पुरुष वारिस नहीं है तो उसकी रियासत हड़प कर ली जाएगी। उसका, उस शासक को किसी अन्य बच्चे को गोद लेकर उसे उत्तराधिकारी बनाने का अधिकार नहीं होगा। तो ये हमारा बिलाई नीति था, ऊपर मैंने देखा सहायक नीति। तो यहीं पे हमारा ये चैप्टर ख़त्म हो जाता है। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर की ओर बढ़ेंगे। इसके लिए कमेंट जरूर से करते, वीडियो को लाइक कमेंट कर दे और चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।